निम की मुख्या के आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा मस्यदार किस्टा जहां दादी को निम की घर के रसोई से चुरा कर लाकर देती है गाजर का हलवा ये देखकर दादी उससे इतना खुश होती है कि वो देदेती उसे खानदानी हार जिसे उन्होंने खुद आस तक अनारों को भी नहीं दिया है लेकिन इसकी पूरी जानकारी देने से पहले आपको शोग के कल के एपिसोड के बारे में बता देते हैं जहां आपको देखने को मिला कि निमकी और उसकी दादी गाजर का हलवा खाने के लिए लल चा रहे होते हैं जिसके साथ ही आपको निमकी और दादी के वीच खटी मिटी नोगजोग भी देखने को मिली मही तेतर सिंग भी आगया है पटना से वापिस जहां सब लोग मिलकर खुँद मज़े से हलवा खा रहे होते हैं पर निमकी और दादी को ये हलवा नहीं मिलता है जिसके बाद निमकी लगी है अपनी नौकरानी को मक्खर लगाने में महीं शो के आने वारे एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि निमकी को बहुत मन करता है गाजर का हलवा खाने का जिसके लिए वो किचन में चोरी छिपे जाकर काजल का हलवा चुरा लेती है पर खाने से पहले उसे दादी की याद आ जाती है और वो जाती है उदास बैटी दादी के पास जहां पहले तो दादी खडूस कीरी दिखाती है पर बाद में मान ही जाती है और उसे रुपने को ब बाद कपता जैसे ही अनारों को लगता है वो बहुत आग बहुला होती है किसी के साथ शो के आने वाले एपिसोड में देखना होगा काफी मज़िदार आकि दादी के बाद किस-किस को अपनी तरफ करने वाली है निल्की यह सब जानने के लिए बने रहे हमारे साथ और सब्सक बाद करते है का फ्रफ करपके बाद करते है